हेलो गाइस, आपका हमारे यूट्यूब चैनल GOODWILL GS पर स्वागत है। और आज हम भारत के अर्थव्यवस्था से संबंधित जो उन्नीस सौ सैंतालीस से इक्यावन के बीच में और उसके बाद से संबंधित तथ्य हैं अर्थव्यवस्था से, उसको लेकर आए हैं। और ये हमारे अर्थ, भारत की इकोनॉमी की अर्थव्यवस्था की छठी क्लास है, ये हमारी सिक्स्थ क्लास है। और जो है इसमें हमने पंचवर्षीय योजनाओं को कवर किया हुआ है। तो अर्थव्यवस्था से संबंधित हम पांच इससे पहले वीडियो के माध्यम से आपको प्रोवाइड करा चुके हैं, पांच वीडियो क्लास प्रोवाइड करा चुके हैं। और ये हमारी छठी वीडियो क्लास है जिसमें पंचवर्षीय योजना को कवर किया गया है। तो आज हम छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं पंचवर्षीय योजना के माध्यम से, यानी इस वीडियो के माध्यम से इन योजनाओं को कवर करेंगे और इससे संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उसको समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए देखते हैं। छठी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ पचासी के बीच चली थी। छठी पंचवर्षीय योजना याद रखना है कि पांचवी पंचवर्षीय योजना जो लागू हुई थी, ठीक है, तो पांचवी पंचवर्षीय योजना के लागू होने के बाद छठी पंचवर्षीय योजना जनता सरकार द्वारा लागू की गई थी, जिसको बंद कर दिया गया था। सत्रह सौ अठहत्तर से सत्रह सौ अस्सी तक ही चल पाई थी, सॉरी उन्नीस सौ अठहत्तर से उन्नीस सौ अस्सी तक ही चल पाई थी, और जिसे रोलिंग प्लान कहा गया या अनवरत योजना कहा गया, ठीक है। तो रोलिंग प्लान और अनवरत या अनवरत योजना को रोक दिया गया। और फिर जब कांग्रेस की सरकार पुनः उन्नीस सौ अस्सी में बनती है, तो कांग्रेस सरकार जब बनती है तो उसने उन्नीस सौ अठहत्तर से तिरासी की योजना के स्थान पर एक नई छठी पंचवर्षीय योजना की, की शुरुआत की थी, ठीक है। तो उन्नीस सौ अस्सी में जो है जनता सरकार गिर जाती है और पुनः कांग्रेस की सरकार आ-, आती है सत्ता में, तो छठी पंचवर्षीय योजना लागू करती है। इस, इसमें सबसे ज़्यादा अगर जोर दिया गया था तो गरीबी निवारण तथा रोजगार सृजन पर सबसे ज़्यादा बल दिया गया, ठीक है। और इस समय जो है तमाम प्रकार के कार्यक्रम भी चलाए गए थे। तो जो तमाम प्रकार के कार्यक्रम चलाए गए वो उन्नीस सौ बयासी में चलाए गए। तो वो कार्यक्रम कौन-कौन से थे, अलग-अलग तिथि में चलाए गए थे ये, ठीक है। तो डेट इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन ये इम्पोर्टेंट है कि किस पंचवर्षीय योजना के तहत इनका, इनकी स्थापना की गई थी या ये कार्यक्रम चलाए गए थे। तो पहला है I R D P. I R D P integrated rural development programme, एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम, अर्थात गांव के विकास के लिए ये कार्यक्रम चलाया गया था आईआरडीपी, ठीक है। और दूसरा था ट्राइजम। ट्राइजम क्या था? Training of rural youth for self employment, यानी रोजगार के लिए ग्रामीण युवाओं का प्रशिक्षण। रोजगार के लिए ग्रामीण युवाओं को प्रशिक्षित करने के लिए ये जो योजना चलाई गई थी ये ट्राइजम थी, ठीक। तो हमने ये जो इसका फुल फॉर्म लिखा है ये भी आप लिख लीजिएगा, क्योंकि ये भी परीक्षाओं में पूछे गए हैं। फिर अगला है, अगला है डॉरका, डॉकरा है, डॉकरा यानी D W A C R A. तो ये क्या है? तो development of women and children in rural rural areas, ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं और बच्चों का विकास, ठीक है। तो ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाएं और बच्चों के विकास के लिए, महिलाओं और बच्चों के विकास के लिए ये कार्यक्रम चलाया गया था, ठीक है, डॉकरा के नाम से। फिर एक और है जो ग्रामीण से संबंधित ही था, R L E G P, ठीक, rural landless employment guarantee programme, यानी भूमिहीन रोजगार गारंटी कार्यक्रम, ठीक है। तो भूमिहीन रोजगार ग्रामीण गारंटी कार्यक्रम होगा इसका, ठीक है, यानी ग्रामीण भूमिहीन रोजगार गारंटी कार्यक्रम। तो ग्रामीण क्षेत्रों में उन लोगों के लिए यह योजना चलाई गई थी जिनके पास भूमि नहीं थी, उनको रोजगार प्राप्त करने के लिए यह योजना चलाई गई थी, ठीक है। तो इन जैसी ग्रामीण योजनाओं के द्वारा बेरोजगारी उन्मूलन कार्यक्रम संपूर्ण देश में छठी पंचवर्षीय योजना के माध्यम से लागू किया गया था। आगे देखते हैं, अगला बिंदु है हमारा, इसका उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य था राष्ट्रीय आय में वृद्धि। इसका उद्देश्य क्या था? राष्ट्रीय आय में वृद्धि, ठीक है, प्रौद्योगिकी का आधुनिकीकरण, प्रौद्योगिकी का आधुनिकीकरण, गरीबी एवं बेरोजगारी में सतत कमी, परिवार नियोजन के जरिए जनसंख्या नियंत्रण। छठी पंचवर्षीय योजना के ये मुख्य उद्देश्य थे, ठीक है। हाँ, चलिए आगे देखते हैं, अगला है हमारा बिंदु। छठी पंचवर्षीय योजना में ही छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, यानी 1980 में ही छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। और एक बार जो है उन्नीस सौ उनहत्तर में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया, तो ये प्रश्न कई बार पूछे गए हैं। फिर शिवरमन समिति की सिफारिश पर राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड की स्थापना की गई थी। किसकी सिफारिश पर? शिवरमन समिति की सिफारिश पर, और इसकी स्थापना जो है 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को की गई, ठीक है। तो छठी पंचवर्षीय योजना में ही शिवरमन समिति की सिफारिश पर नाबार्ड की स्थापना की गई। और नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या है? National bank for agricultural and rural development, यानी ग्रामीण क्षेत्र में जो लोन वगैरह देने का काम होता है, ग्रामीण संबंधित विकास होता है, कृषि संबंधित विकास होता है, वो नाबार्ड की जिम्मेदारी है, ठीक है। फिर 1982 में ही एग्जिम, एग्जिम का मतलब एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक, बैंक, तो एग्जिम की स्थापना की गई 1982 में। तो ये प्रश्न भी हाल ही में किसी परीक्षा में पूछा गया है, ठीक है, एग्जिम बैंक वाला। फिर है, इस योजना को नेहरू समाजवाद के अंत के रूप में देखा जाता है, यानी नेहरू समाजवाद का अंत माना जाता है इस छठी पंचवर्षीय योजना को। और यह एक सफल पंचवर्षीय योजना रही। इसका लक्षित विकास दर पाँच दशमलव दो परसेंट था, जबकि वास्तविक विकास दर जो है पाँच दशमलव सात परसेंट रही, ठीक है, पाँच दशमलव सात प्रतिशत रही। फिर आगे देखते हैं, अगला है हमारा सातवीं पंचवर्षीय योजना। और सातवीं पंचवर्षीय योजना में क्या-क्या कार्यक्रम हुए हैं ये देखते हैं, ये जानने का प्रयास करते हैं। सातवीं पंचवर्षीय योजना 1985 से 90 तक चली। यह योजना राजीव गांधी के समय में प्रस्तुत की गई, ये बिंदु इंपॉर्टेंट है। इस योजना के तहत 1986 में डाक विभाग में स्पीड पोस्ट व्यवस्था की शुरुआत की गई। 1986 में डाक विभाग में स्पीड, स्पीड पोस्ट लाई गई, ठीक है। फिर सितंबर 1986 में नई दिल्ली में कपार्ट, कपार्ट क्या है? तो council for the advancement of people's action and rural technology, यानी लोक कार्यक्रम एवं ग्रामीण प्रौद्योगिकी विकास परिषद की स्थापना की गई। लोक कार्यक्रम एवं ग्रामीण प्रौद्योगिकी विकास परिषद की स्थापना की गई। इसका उद्देश्य यह था कि ग्रामीण क्षेत्रों में, ठीक है, ग्रामीण क्षेत्रों में ग्रामीण लोगों के लिए एक प्रौद्योगिकी टेक्नोलॉजी लाई जाए, जिससे लोग जो है लोक कार्यक्रम से जुड़ें, अधिक से अधिक जुड़ने का प्रयास करें, ठीक है। तो जैसे कंप्यूटर लाना हुआ तो राजीव गांधी लेकर आए थे, कहा जाता है राजीव गांधी की देन है, तो वो प्रौद्योगिकी से संबंधित तथ्य थे। फिर अगला बिंदु है हमारा, इस योजना की लक्षित विकास दर कितनी थी? तो इस योजना की लक्षित वृद्धि दर पाँच दशमलव चार थी, जबकि प्राप्ति वृद्धि दर छः दशमलव एक थी। कितनी थी? छः दशमलव एक परसेंट थी, छः दशमलव जीरो एक परसेंट रही, मतलब यह योजना सफल थी। उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में सेबी, सेबी यानी the securities and exchange board of India की स्थापना की गई। इसका कार्यक्रम, इसका काम क्या था कि जो भी बीमा कंपनियां हैं, जो बीमा कराने के लिए जो है कंपनियां स्थापित की गई थी, उन पर नियंत्रण रखने का काम है। बैंकिंग सेक्टर में जो कंपनियां हैं उन पर नियंत्रण रखने का काम है से, सेबी की। और इसकी स्थापना की कब की गई थी? 1988 में।
फिर अगला है अप्रैल उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में जवाहर योजना की शुरुआत की गई और सितंबर उन्नीस सौ नवासी में नेहरू रोजगार योजना की शुरुआत की गई। जवाहर रोजगार योजना, ठीक है, अलग योजना है, नेहरू रोजगार योजना अलग योजना है। हालाँकि दोनों आप समझ सकते हैं कि एक ही व्यक्ति के नाम पर है, लेकिन दोनों अलग-अलग शुरुआत की गई थी। फिर एक जो है प्रोफेसर रहे हैं अर्थव्यवस्था से संबंधित अर्थशास्त्र के, प्रोफेसर राजकृष्णा ने सातवीं योजना को या सातवीं पंचवर्षीय योजना को हिंदू वृद्धि दर के रूप में वर्णित किया था, क्योंकि माना जाता है कि इस वर्ष जो है या इस योजना के दौरान हिंदू जनसंख्या में वृद्धि हुई थी, इसीलिए इसको इन्होंने हिंदू वृद्धि दर के रूप में वर्णित किया था। चलिए आगे देखते हैं, अगला हमारा तथ्य है वार्षिक योजनाएँ। अब जो है दो वार्षिक योजनाएँ चलाई जाती हैं, 1990 से इक्यानवे और इक्यानवे से बानवे, ठीक है। क्यों चलाई जाती हैं? क्योंकि जो है भारत में उस समय राजनीतिक अस्थिरता थी, तो राजनीतिक अस्थिरता और भुगतान संतुलन के संकट के कारण 1990 और बानवे के दौरान पंचवर्षीय योजनाएँ लागू नहीं की जा सकी। अतः 1990 से बानवे के दो वर्षों में दो वार्षिक योजनाएँ संचालित की गईं। मतलब 1990 से और इक्यानवे तक एक वार्षिक योजना और इक्यानवे से बानवे तक दूसरी वार्षिक योजना लागू की गई थी। और इसमें क्या हुआ कि सरकार ने लघु उद्योगों के विकास के लिए 1990 में शिब सिडबी सिडबी की स्थापना की, मतलब small industrial development bank of India की स्थापना की, ठीक है। लघु उद्योगों के विकास के लिए, यानी जो छोटे-छोटे उद्योग थे उनके विकास के लिए सरकार ने सिडबी की स्थापना की थी। फिर 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को भारत में आर्थिक सुधार के तहत उदारीकरण व निजीकरण व वैश्वीकरण की घोषणा की। तो ये कई बार पूछा जाता है कि भारत में उदारीकरण की नीति की घोषणा कब की गई थी, तो 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको इसको याद रखना है। फिर आगे है आर्थिक सुधार की घोषणा तत्कालीन प्रधानमंत्री, यानी 24 जुलाई को जो आर्थिक सुधार की घोषणा हुई थी वो किसने की थी, तो तत्कालीन प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव ने की थी। किसने की थी? पीवी नरसिम्हा राव ने की थी। आई बात समझ में? पीवी नरसिम्हा राव के नेतृत्व में किया गया था। हालाँकि जो आर्थिक सुधार कार्यक्रम चलाए गए थे उन्नीस सौ इक्यानवे में, तो उस समय जो आरबीआई के गवर्नर थे वो कौन थे, तो डॉक्टर मनमोहन सिंह थे, बहुत बड़े अर्थशास्त्री जो बाद में 2004 में भारत के प्रधानमंत्री बनते हैं, ठीक है। तो इन्होंने ही वो भारत को जो है उस समय आर्थिक संकट से निकलने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। फिर अगला है आठवीं पंचवर्षीय योजना। आठवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ बानवे सत्तानवे, ठीक। तो यह योजना आधारभूत ढांचे पर बल देने के लिए लागू की गई थी और इसके जो प्रणेता थे जॉन डब्ल्यू मुलर, ठीक है, जॉन डब्ल्यू मुलर मॉडल पे आधारित थी ये आठवीं पंचवर्षीय योजना। अभी हम लोग जो है एक पूरा तथ्य ही देख लेंगे कौन से मॉडल को किस पंचवर्षीय योजना में लागू किया गया था। अभी इसको कंप्लीट करने के बाद हम उसको एक व्यू के रूप में, ओवरव्यू के रूप में देख लेते हैं। तो फिर अगला बिंदु है इससे संबंधित कि इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या रहा। तो इस योजना का मुख्य उद्देश्य मानव संसाधन विकास था, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। इस योजना के माध्यम से केंद्रीयकरण के अंतर्गत पंचायती और नगर पालिकाओं को शामिल करने पर जोर दिया गया। तो आपको पता ही है कि उदारीकरण के बाद उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में, ठीक है, तिहत्तरवीं, चौहत्तरवीं, बहत्तरवीं संविधान संशोधन किया गया था, तिहत्तरवां, चौहत्तरवां और बहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया था, जो कि पंचायती राज व्यवस्था से ही संबंधित था, नगर पालिका से संबंधित था। बात समझ में आ रही? तो उसमें सरकार का विकेंद्रीकरण किया गया, अर्थात ग्रामीण क्षेत्र पर भी सरकार को स्थापित करने का, करने पर जोर दिया गया। फिर एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को भारत विश्व व्यापार संगठन का सदस्य बना। डब्ल्यू टी ओ का सदस्य कब बना? तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको याद रखना है, एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को। फिर अगला बिंदु है उन्नीस सौ तिरानवे में शिक्षित बेरोजगारों के लिए रोजगार मुहैया कराने हेतु, उन्नीस सौ तिरानवे में शिक्षित बेरोजगारों के लिए रोजगार मुहैया कराने हेतु प्रधानमंत्री रोजगार योजना की शुरुआत की गई। कब की गई? उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में। और इस योजना की जो ये आठवीं पंचवर्षीय योजना रही है, तो इस पंचवर्षीय योजना की लक्षित वृद्धि पाँच दशमलव छः परसेंट थी, लेकिन वास्तविक विकास दर छः दशमलव आठ परसेंट रही। मतलब यह भी एक सफल योजना मानी जाती है। फिर अगला है हमारा नौवीं पंचवर्षीय योजना, ठीक है। नौवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ सत्तानवे से दो हज़ार दो के मध्य लागू की गई थी। तो यह इस पंचवर्षीय योजना ने स्वतंत्रता के बाद से भारत के पचास वर्षों को वर्षों को चिन्हित किया और इस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी थे। तो उन्नीस सौ सत्तानवे से दो हज़ार दो के मध्य जो प्रधानमंत्री रहे हैं, वो भारत के प्रधानमंत्री रहे हैं, वो अटल बिहारी वाजपेयी ही रहे हैं, ठीक है। मतलब उन्नीस सौ सत्तानवे में बने थे, उसके बाद कुछ समय के लिए हटाए गए, फिर अट्ठानवे में बने, ठीक है। तो दो तीन बार जो है प्रधानमंत्री पद संभाला उन्होंने और 2004 तक थे वो प्रधानमंत्री, ठीक।
हाँ तो जो है उन्नीस सौ निन्यानवे में जब प्रधानमंत्री बने थे तो 2004 तक थे। तो इस समय जो है किसका नेतृत्व था? तो इस समय नेतृत्व था अटल बिहारी वाजपेयी का। और क्या है, इस योजना की लक्षित विकास दर सात दशमलव एक परसेंट थी, लेकिन वास्तविक विकास दर छः दशमलव आठ परसेंट ही रही, छः दशमलव आठ प्रतिशत रही वास्तविक विकास दर। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, अगला तथ्य देखते हैं। इस योजना का मुख्य उद्देश्य, इस योजना का मुख्य उद्देश्य सामाजिक रूप से वंचित वर्गों को सशक्त बनाना, आत्मनिर्भरता प्रदान करना, यानी आत्मनिर्भरता विकसित करना उनमें, देश में सभी बच्चों के लिए प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराना था। ठीक है, ये नौवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था। इस योजना के तहत जीवन स्तर, रोजगार सृजन, आत्मनिर्भरता एवं क्षेत्रीय संतुलन जैसे चार क्षेत्रों पर विशेष जोर दिया गया। तो ये प्रश्न पूछा गया है कि किस योजना के तहत, ठीक है, जीवन स्तर, रोजगार सृजन, आत्मनिर्भरता और क्षेत्रीय संतुलन जैसे चार क्षेत्रों पर विशेष जोर दिया गया या विशेष ध्यान दिया गया, तो ये थी आठवीं पंचवर्षीय योजना। फिर अगली, अगला है हमारा दसवीं पंचवर्षीय योजना, सॉरी नौवीं पंचवर्षीय योजना थी। अगला है हमारा दसवीं पंचवर्षीय योजना दो हज़ार सात, दो हज़ार दो से दो हज़ार सात के बीच में। तो यह योजना जो है समेकित, समेकित एवं समान विकास से संबंधित थी। समेकित का मतलब संपूर्ण और समान का मतलब एक समान विकास से संबंधित थी, जिसमें गरीबी उन्मूलन, शिक्षा को बढ़ावा देना, शिशु मृत्यु दर में कमी करना, मातृ, मातृ मृत्यु दर में कमी करना, क्षेत्रीय असमानताओं को कम करना जो है इसका, इस योजना का मुख्य विषय था। ठीक है, फिर अगला बिंदु है हमारा, इस योजना में आर्थिक समृद्धि दर का लक्ष्य आठ दशमलव छः रखा गया था, यानी इसमें जो आर्थिक समृद्धि दर था वह आठ दशमलव आठ दशमलव छः नहीं आठ परसेंट रखा गया था, जबकि वास्तविक विकास दर चार दस, सात दशमलव सात चार रही। ठीक है, आप इसको याद रखेंगे। इस योजना में आर्थिक समृद्धि विकास दर आठ दशमलव जीरो परसेंट रखा गया और वास्तविक कितनी रही तो सात दशमलव सात चार, सात चार परसेंट रही। इसको आठ दशमलव छः रखा गया था, लेकिन बाद में जो है इसको आठ परसेंट कर दिया गया। और एक और लक्ष्य रखा गया कि 2007 तक गरीबी को घटाकर छः, छब्बीस प्रतिशत से इक्कीस परसेंट किया जाएगा तथा 2012 तक 15 प्रतिशत तक लाने का लक्ष्य रखा गया कि इसे हम 21 परसेंट से 15 परसेंट तक ले आएँगे। ठीक है, सभी बच्चों को 2003 तक स्कूलों में दाखिल करना तथा 2007 तक सभी बच्चों को स्कूली पढ़ाई से पढ़ाई को पाँच साल पूरा करना इसका एक दूसरा लक्ष्य था। यानी जितने पाँच वर्ष तक के बच्चे हैं उनको स्कूलों में दाखिल करना 2003 तक और 2007 तक उन सभी को पाँच साल की स्कूली शिक्षा दे देना इसका एक दूसरा लक्ष्य था। 2007 तक साक्षरता दर को पचहत्तर परसेंट बढ़ाना इसका एक अगला लक्ष्य था। फिर जो है 2007 तक शिशु मृत्यु दर को पैंतालीस हज़ार प्रति जन्म लेने वाले बच्चे तक लाना था। पैंतालीस मतलब पैंतालीस प्रति हज़ार जो है जन्म लेने वाले बच्चे तक लाना था। ठीक, यानी एक हज़ार में पैंतालीस बच्चे की मृत्यु तक लक्ष्य निर्धारित किया गया था, इसको कम करना था। ठीक है, ये पैंतालीस प्रति एक हज़ार का मतलब है कि एक हज़ार बच्चे अगर जन्म लेते हैं तो उसमें पैंतालीस बच्चों की ही अधिक से अधिक मृत्यु हो, नहीं तो उससे कम ही रहे। ठीक है, इसका मतलब यही है। तथा 2012 तक 28 प्रति हज़ार तक लाना था और 2012 तक जो है एक हज़ार बच्चों के जन्म लेने पर केवल 28 बच्चे ही ऐसे रहें जिनकी मृत्यु हो पाए, यह व्यवस्था करनी थी, यानी धीरे धीरे कमी करनी थी। मातृत्व मृत्यु दर 2007 तक दो प्रति हज़ार, यानी <clears throat> जो माँ बनने वाली महिलाएँ हैं महिलाएँ हैं अगर उनमें से जो है एक हज़ार महिला माँ बन रही हैं, ठीक, तो उनकी मृत्यु कितनी, दो ही हो एक हज़ार में। और 2012 तक लक्ष्य रखा गया कि प्रति एक हज़ार पर एक ही माँ की मृत्यु हो। ठीक है, ये धीरे धीरे कम करने का लक्ष्य रखा गया था। चलिए आगे देखते हैं। 2007 तक वानिकी को 25 परसेंट तक बढ़ाना, 2007 तक वानिकीकरण को, वानिकीकरण का मतलब वन लगाना, को 25 परसेंट तक बढ़ाना तथा 2012 तक 33 परसेंट तक पहुंचाना था। ठीक है, यानी वन को लगाना था। वानिकीकरण का मतलब होता है अधिक से अधिक पेड़ पौधे लगाना था। तो आपको याद होगा कुछ समय पहले, मतलब दस पंद्रह पंद्रह साल पहले लगभग बहुत सारे पेड़ पौधे लगाए गए थे, जितनी भी खाली ज़मीनें थीं। ठीक है, तो यह वानिकीकरण के माध्यम से ही हुआ था। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना, तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना क्या थी? तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना उच्च शिक्षा में नामांकन बढ़ाने और दूरस्थ दूरस्थ शिक्षा के साथ आईटी संस्थानों पर ध्यान केंद्रित करने के उद्देश्य के साथ महत्वपूर्ण थी। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में दूरस्थ शिक्षा और आईटी संस्थानों के साथ साथ जो है उच्च शिक्षा से संबंधित प्रावधान भी किए गए थे ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में। ठीक, जैसे उदाहरण है इसका, वर्ष 2009 में शिक्षा का अधिकार अधिनियम प्रस्तुत किया गया। वर्ष 2009 में शिक्षा का अधिकार अधिनियम प्रस्तुत किया गया और इसमें जो है इसको लागू कब किया गया? 2010 में लागू किया गया। 2010 में अप्रैल में लागू किया गया और इसने 6 से 14 वर्ष तक के आयु के बच्चों के लिए शिक्षा को निःशुल्क और अनिवार्य कर दिया गया था। ठीक है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में 6 से 14 वर्ष तक के आयु के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा अनिवार्य कर दिया था। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। अगला बिंदु है हमारा ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य पर्यावरणीय स्थिरता और लैंगिक असमानता में कमी लाना था। यानी पर्यावरण में स्थिरता बनी रहे, पर्यावरण ज़्यादा चेंज ना हो, स्वच्छ रहे, और लैंगिक असमानता मतलब जो प्रति एक हज़ार महिलाओं की संख्या है पुरुषों पर, उसको धीरे धीरे कम करना था, ठीक है। हाँ, मतलब कम करना था, असमानता को कम करना था। हाँ, पुरुषों की संख्या कम करना या महिलाओं की संख्या कम करना नहीं था, असमानता को कम करना था। इसकी मुख्य विषय वस्तु क्या थी? तो तीव्र और अधिक समावेशी विकास थी। ठीक, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य विषय वस्तु था तीव्र और अधिक समावेशी विकास। इस योजना की रूपरेखा सी रंगराजन ने तैयार की थी, ठीक है, सी रंगराजन ने तैयार की थी और योजना आयोग के अनुसार ही इसको लागू किया गया था। इसमें वर्ष 2009 तक सभी को स्वच्छ पेयजल उपलब्ध कराने पर भी बल दिया गया था। ये इंपॉर्टेंट है, आप इसको टिक कर लीजिएगा, पूछा जा सकता है। इसमें लक्षित विकास दर 9% रखी गई थी और वास्तविक विकास दर इसकी 8% थी, ठीक है। लक्षित विकास दर 9% थी और वास्तविक वृद्धि दर, विकास दर कितनी थी? 8% थी। आगे देखते हैं, अगला बिंदु है हमारा और अगली योजना है जो अंतिम योजना है, पंचवर्षीय योजना कौन सी है? तो पंचवर्षीय योजना है बारहवीं पंचवर्षीय योजना, ठीक है, बारहवीं पंचवर्षीय योजना। तो यह योजना 2012 से 2017 तक के बीच में चलने वाली थी, लेकिन जब बीजेपी की सरकार बनती है तो वह योजना आयोग को भंग करती है और योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन कर, कर देती है, ठीक। तो इस योजना की मुख्य विषय वस्तु क्या थी? तीव्र अधिक समावेशी और धारणीय विकास। तीव्र अधिक समावेशी और धारणीय विकास यानी faster more inclusive and sustainable growth थी। इस योजना का उद्देश्य बुनियादी ढांचा परियोजना को मजबूत करना तथा सभी गांवों को बिजली की आपूर्ति प्रदान करना था, ठीक है, सभी गांवों को विद्युत आपूर्ति प्रदान करना था इस योजना का उद्देश्य। स्कूल में दूसरा उद्देश्य क्या था? स्कूल में प्रवेश के संदर्भ में लैंगिक और सामाजिक अंतराल को दूर करना। लैंगिक मतलब जो है को एजुकेशन को बढ़ावा देना और सामाजिक अंतराल को दूर करना मतलब ऐसा नहीं कि केवल जो है एक ही वर्ग के लोग एक स्कूल में जाएं, सभी वर्गों को सभी स्कूलों में दाखिला देने के लिए प्रेरित करना, ठीक है, और उच्च शिक्षा तक पहुंच, पहुंच में सुधार लाना था इस योजना का मुख्य उद्देश्य। इस योजना अवधि में निर्धन निर्धनता में 10% की कमी लाना, गैर कृषि क्षेत्र में 50 मिलियन रोजगार का सृजन करना, विनिर्माण क्षेत्र में विनिर्माण क्षेत्र में 10% की वृद्धि करना तथा अवसंरचना क्षेत्र में जीडीपी को 9% तक बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया था, ठीक है, 9% तक बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया था। किसमें? जीडीपी को, जीडीपी को नौ परसेंट तक बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया था अवसंरचना में निवेश। तो ये फैक्ट फैक्ट हैं जिनको आपको याद करना है और इसको पढ़ने के बाद हम थोड़ा सा देख लेते हैं कौन विभिन्न जो मॉडल रहे हैं वो किस पर आधारित थे। ठीक है, आप उसको उसी तरह से नोट्स बना लीजिएगा। या पंचवर्षीय योजना में किन्होंने अपना योगदान दिया था, किसके आधार पर लगाई गई थी, ये सब हम जो है एक सीरीज आपको प्रोवाइड कर रहे हैं और आप उसको ध्यान से पढ़ लीजिए, नोट्स बना लीजिए। चलिए देखते हैं वो क्या है। तो चलिए देखते हैं। पहली पंचवर्षीय योजना कब लागू की गई थी आपको पता ही है, उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन के मध्य, उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन के मध्य लागू की गई। और यह किस पर आधारित थी? ठीक है, हैरड डोमर मॉडल पर आधारित थी। इसका आधार क्या था? यानी मॉडल लिख लें, मॉडल हैरड डोमर मॉडल। इसको आप नोट बना लीजिएगा, हैरड डोमर मॉडल पर आधारित थी। ठीक है, हाँ, कृषि विकास पर बल दिया गया था इसमें, कृषि विकास पर बल, इसमें कृषि विकास पर बल दिया गया था। ये पहली पंचवर्षीय योजना थी। दूसरी पंचवर्षीय योजना क्या थी? दूसरी पंचवर्षीय योजना ये लागू की गई थी उन्नीस सौ छप्पन में और कब तक? इकसठ तक। ठीक है, मॉडल क्या थी, किस मॉडल पर आधारित थी? तो महालनोबिस का मॉडल या पीसी महालनोबिस, पीसी महालनोबिस के मॉडल पर आधारित थी। ठीक है, वो ये प्रशांत चंद्र महालनो महालनोबिस। इसमें किस पर बल दिया गया था? तो आधारभूत एवं भारी उद्योगों का विकास, आधारभूत एवं भारी उद्योगों का विकास, इसी पर बल दिया गया था। ठीक है, हाँ, चलिए आगे देखते हैं। अगला है तीसरी पंचवर्षीय योजना।
यह लागू की गई थी कब? तो 1961 से छाछठ के बीच, छाछठ के बीच। मॉडल कौन सा था? मॉडल कौन सा था? तो इसमें कई लोग शामिल थे, ठीक है। जे सैंडी, सुखमय चक्रवर्ती और वही पीसी महालनोबिस, ठीक है। महालनोबिस का प्रभाव था इस पे, पीसी महालनोबिस का प्रभाव था, ठीक। तो इसमें तीन लोगों का नाम आएगा। पीसी महालनोबिस हो सकता है पूछ ले आपसे। और इसमें जोर किस पे दिया गया था? तो आत्मनिर्भर, आत्मनिर्भरता, स्वतः स्फूर्ति व्यवस्था। और आपको पता ही है कि इसी योजना के अंतर्गत जो है आगे चलकर क्या चलाया गया, तो प्रथम, प्रथम कृषि जो क्या बोलते हैं हरित क्रांति चलाई गई थी, ठीक है, इसी के आधार पर चलाई गई थी। फिर अगला है चौथा, चौथी पंचवर्षीय योजना। चौथी पंचवर्षीय योजना कब चलाई गई? तो उन्नीस सौ उनसठ से चौहत्तर के बीच में, सॉरी उनसठ नहीं उनहत्तर, उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर के बीच में। आपको पता है कि बीच में तीन वर्ष, ठीक है, तीन वार्षिक योजनाएँ चलाई गई थी, ठीक। तो ये है मॉडल कौन सा था चौ, चौथी पंचवर्षीय योजना के लिए मॉडल, तो मॉडल थी इसमें अशोक रुद्र एलन, अशोक रुद्र, रुद्र लिखा है ये, एलन एस मात्रे मॉडल। दो लोग थे इसमें, ठीक है, दो लोग थे अशोक रुद्र और एलन एस मात्रे, दो लोग थे, इनके मॉडल पर आधारित थी, ठीक है। और इसमें भी जो जोर दिया गया था वह आत्मनिर्भरता थी, आत्मनिर्भरता, ठीक है, आत्मनिर्भरता पर बल दिया गया था। फिर अगला है पांचवी पंचवर्षीय योजना। पांचवी पंचवर्षीय योजना कब लागू की गई? तो उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्यासी, उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्यासी। ये किस पर आधारित थी पांचवी पंचवर्षीय योजना? तो डीपी धर मॉडल, डीपी धर मॉडल पर आधारित थी, ठीक है। इसमें क्या कहा गया? तो निर्धनता उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता, यानी गरीबी को कम करना, निर्धनता उन्मूलन और आत्मनिर्भरता, आत्मनिर्भरता, निर्धनता उन्मूलन और आत्मनिर्भरता पर आधारित थी, ठीक। फिर अगला है हमारा छठी पंचवर्षीय योजना। छठी पंचवर्षीय योजना किस पर आधारित थी और ये कब लागू की गई थी? तो उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ अस्सी से पचासी के बीच में। तो आपको पता है उन्नीस जो पांचवी पंचवर्षीय योजना थी उसको रोक दिया गया था जनता सरकार द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर में, और उन्नीस सौ अस्सी तक जो है उन्होंने अनवरत प्लान चलाया था, ठीक है, अनवरत योजना। तो ये किस पर आधारित थी छठवीं पंचवर्षीय योजना? तो आगत निर्गत मॉडल का विस्तार था ये, आगत निर्गत मॉडल का विस्तार, ठीक है। और इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? गरीबी निवारण तथा रोजगार सृजन, गरीबी निवारण तथा रोजगार सृजन, गरीबी निवारण तथा रोजगार सृजन था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। सातवीं, सातवीं पंचवर्षीय योजना ये कब लागू की गई? तो ये उन्नीस सौ पचासी से नब्बे, उन्नीस सौ पचासी से नब्बे के बीच में लागू की गई, ठीक है। इसका मॉडल क्या था? तो वस्तु मजदूरी मॉडल, वस्तु मजदूरी मॉडल, ठीक, वस्तु मजदूरी मॉडल था, यानी रोजगार तैयार करने के लिए, रोजगार देने के लिए यह मॉडल बनाया गया था, वस्तु मजदूरी मॉडल। ठीक, तो किन क्षेत्रों में रोजगार? तो कृषि और कृषि से संबंधित विकास, ठीक है, रणनीति, कृषि विकास रणनीति जो है इसका उद्देश्य था। फिर अगला है हमारा आठवीं पंचवर्षीय योजना। अगली आठवीं पंचवर्षीय योजना, ये जो आठवीं पंचवर्षीय योजना थी ये कब लागू की गई? तो उन्नीस सौ बानवे से सत्तानवे के बीच में। तो यहाँ पे भी दो वर्ष था, तो दो वर्ष के लिए जो है, हाँ, दो वार्षिक योजनाएँ लागू की गई थी दो वर्ष के लिए। ठीक, तो इसमें मॉडल क्या था? तो John W Miller model, John W Miller model किस पर आधारित थी? John W Miller model. इसका लक्ष्य क्या था, केंद्रीय बिंदु या उद्देश्य क्या था? तो मानव संसाधन विकास, मानव संसाधन विकास था। ठीक है, आठवीं पंचवर्षीय योजना जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पर आधारित थी और मानव संसाधन विकास इसका उद्देश्य था। फिर नौवीं पंचवर्षीय योजना है, योजना ये यह है नौवीं पंचवर्षीय योजना कब? तो ये लागू की गई थी सत्तानवे से 2002 के बीच में। ठीक है, किस पर आधारित थी? तो यह भी आगत निर्गत पर आधारित थी, आगत निर्गत प्रणाली पर आधारित थी, मॉडल पर, प्रणाली मतलब वही मॉडल। इसमें क्या था उद्देश्य? सामाजिक न्याय समानता के साथ आर्थिक समृद्धि, सामाजिक न्याय समानता आर्थिक समृद्धि।
आर्थिक समृद्धि, ठीक। तो ये इसका केंद्र बिंदु था। चलिए आगे देखते हैं। अगली है हमारी दसवीं पंचवर्षीय योजना। ये कब लागू की गई? 2002 से 2007 के मध्य, ठीक। और किस पर आधारित थी, किस मॉडल पर? तो योजना आयोग के प्रपत्र पर, योजना आयोग का पत्र या प्रपत्र, ठीक। किस पर आधारित थी यह? तो योजना आयोग के पत्र पर आधारित थी, मॉडल यही था। और केंद्रीय बिंदु तक क्या था? तो सामाजिक न्याय तथा समानता के साथ आर्थिक विकास, यानी वही इससे पूर्व वाली सामाजिक न्याय तथा समतापूर्ण आर्थिक विकास, सामाजिक न्याय तथा समतापूर्ण आर्थिक विकास इसका भी लक्ष्य था। फिर कौन थी? ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। ये कब? तो 2007 से 12 के मध्य लागू की गई, 2012 के बीच में चलाई गई। और यह भी किस पर आधारित थी? तो योजना आयोग का पत्र, योजना आयोग का पत्र पर आधारित थी। इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? तीव्रतर और अधिक समावेशी विकास, अधिक समावेशी विकास पर आधारित थी, ठीक है। हालांकि बारहवीं पंचवर्षीय योजना पूरा लागू नहीं हो पाई, इसलिए उसे हम लोग यहाँ पे कोई डिस्कस, डिस्कशन नहीं कर रहे हैं बारहवीं पंचवर्षीय योजना के बारे में। तो ये थी हमारी आज की वीडियो, जिसमें हमने पूरी योजनाएं एक साथ ओवरव्यू के रूप में भी कवर कर ली हैं। आप इसको ध्यान से देखिए, नोट्स बनाइए। पेट में एक प्रश्न जरूर आएगा यहाँ से, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। आप यदि चैनल पर नए हैं तो please do subscribe the channel, share, comment it, और अपना वैल्यूएबल कमेंट और भी आप डालें ताकि हम जो भी कमी हो उसको दूर कर सकें। सुझाव संबंधी आप अपना कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर छोड़ें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।